हम बिना बैनर के बिना इसके हम थाना को मिल क्या करेंगे हम किस बैनर तले कर रहे हैं किस नाम के नीचे कर रहे हैं थाना तो सवाल करेंगा ना हर चीज में स्यासत नहीं किया आता अगर इसराइल गलत है तो लोगों को पता चलना चाहिए दुनिया को ये पता चलना चाहिए कि इसराइल गलत है तो इस प्रोटेस्ट का ये असर हो रहा है कि लोग 90% लोग इसराइल को गलत कहना शुरू कर दिये लोग तो यह समझेंगे कि पूरी दुनिया के मुसल्मान है अपने घरों पे बैठे हैं और फिलिस्तीन के लोग मारे जा रहे हैं, कोई सड़क पे उतरने को तयार नहीं है बैनर क्या है? बैनर में छोटा सा नीचे नाम था आप देखें न को प्रोटेस्ट दिख रहा है लेकिन जहां तक मेरी जानकारी में है कि मुसल्मान फिलिस्तीनी भाईयों के लिए हर तरह से जो भी करने लाइक हैं अपने घरों में बैठ करके इबादत करना, कुरान की तलावत करना, इसाले सबाब करना, दुआएं करना, नमाजों में उठाईएगा, नहीं प्रोटेस्ट कीजिएगा, तो कैसे होगा? कर रही है, बाप मेर रहा है, किसी का बेटा मढ़ जा रहा है, लास एक वहाँ पे ऐसा सुच्वेशन है, कि एक कबर में तीन-तीन लास से डाला जा रहा है, वो पहले खुद बोल ले हैं कि लोगों को इतजाज करना चाहिए, इतजाज के इलावा और कोई रास्ता नहीं है, कि सबसे पहले तो मैं आपको बढ़ा दू, फिलिस्तीन के ओपर जुल्म हो रहा है, तो वो लोगों को देखना चाहिए, कि जुल्म जो हो रहा है, वहाँ इंसानियत सरमसार हो रही है, वहाँ पे जिस तरह से तीन महीना बोलिये, तीन साल बोलिये, पांस साल, बच्चे जो हम ऐसा मेरे अंदर फिल होगा, कि हम जीते जी एक लास की तरह है, तो आप, आपको एहतजाज करना आपका यह है, आप कीजिए, और जो लोग इस तरह की बात बोल ले हैं या कह रहे हैं, तो आप उनका ब्यान पुरा सुनिए, वो पहले खुद बोल ले हैं, कि लोगों को इतजाज करना चाहिए, इतजाज के इलावा और कोई रास्ता नहीं है, फिर बाद में यो लोग, वही बात, किसी के मेडिया के पुछने पे वो लोग बोल ले हैं, तो आप खुद तो वो लोग कन्फूज हैं, तो क्या बोले जाएगा, देखे, जब एक्चुली देखिए तो तुम्हें निकाल दिया जाएगा, तो खुदा की किसम हम लोग इतना डर से हम लोग रास्ता पे आ गये थे, सिर्फ ये बोला गिया था, और वहाँ तो तीन महीने के बच्चा को समझ लिए कि किस तरह जो वीडियो आ रहा है, आप देखिए, उसके लिए आवाज नहीं उठाए, हम लोगो सिर्फ इतना बोला गिया था, कि अगर तुम्हारा सना ये नहीं रहा तो तुम्हें निकाल दिया जाएगा इंदुस्तान से, हम लोगा तो जान तो नहीं मारा जा रहा था, वहाँ पे तो माएं मर रही है, बाप मेर रहा है, किसी का बेटा मर जा रहा है लास, वहाँ पे ऐसा सुचेशन है, कि एक कबर में तीन-तीन लास से डाला जा रहा है, बच्चे कहिए, ये सुचेशन में अगर आवाज नहीं उठाए तो क्या करें, देखिए, लोग हर तरह से, जिसको जो हो रहा है, घरों में निमाज पर रहे हैं, घरों में जिसको, को मुकमल करवाई है, फिलिस्तीन भाई, जो जितने भी लोग परिशान है, उसके लिए दुआ करवाई है, कि मतलब जितना जल से जल हो सके, ये मामला ये यूद रुगे, रुगे, जिस तरह से फिलिस्तीन से दर्दनाग तस्वीरे सामने आ रही हैं, तो क्या लगता है कि प्रोटेस्ट करके इस मसले का हल हो जाएगा? आवाज नहीं उठाईएगा, नहीं प्रोटेस्ट किजिएगा, तो कैसे होगा? हर चीज में स्यासत नहीं किया आता, आप एक चीज उठा के देख लिजे न, जितने भी स्यासत दा लोग है, कोई किसी भी लीडर को आप बता दीए, कि ये इस प्रोटेस्ट के लिए आपने हिसाब से करते हैं, तुमको जब तक उपर से ओर नहीं आगा, तुम नहीं करोगे, हमारे अंदर तो इंसानियत जिंदा है, जब तक जिंदा इंसानियत रहना चाहिए इनसान के अंदर, चाहे वो किसी भी कौम के साथ गलत हो, तुम आवाज उठाने के लिए हमेशा खरे रहो, यह प्रोटेस्ट तो बिना बैनर के भी तो हो सकता है, अगर बिना बैनर के भी अगर प्रोटेस्ट होगा, तो क्या वो प्रोटेस्ट कामियाब नहीं हो, अच्छे एक बात बताईए, कोई चीज आप करने जा रहे है, हम बिना बैनर के, बिना इसके, हम थाना को मिल क्या करेंगी, हम किस बैनर तरले कर रहे हैं, किस नाम के नीचे रहैं, थाना तो सवाल करेंगा ना, यहाँ की सर्कार, वो तो यह करें तो भीना बैनर का, बैनर क्या है, बैनर को रहे हैreaming, मैं chuटा सा नीचे नाम आ आप बैनर में तो कुछ ऐसा मेरा फोटो नहीं था या किसी जो लोग कर रहे हैं उसका तो फोटो नहीं है सिर्फ छोड़ा सा नाम था उसने फिलिस्तीन के साथ जो जुल्म हो रहे थे उसका पिच्छर हम लोग ने यह किया था उसमें यह सी यह सब चीज आप जो जो लुमा बोल है कि नहीं ऐसा इसका मतलव है कि जो आप पूर टेश्ट कीजिए और दूसरा को अगर करें तो वह फाइदा नहीं है। तो आप आपको किया था आप भी आप भी तो आप भी प्रोटेस्ट निकाल रहे हैं तो आप भी इसका मतलब थ्यासत कर रहे हैं। यह इस तरह का इस तरह का ब्यान बाजी अभी करने से कोई फायदा नहीं चाहे कोई भी हो अभी जिस तरह फिलिस्तिन को उपर मुसीब अता है हम लोगों को चाहिए सब लोगों को चाहिए मिलके दुआ करें और जितना जो हो सके जिस तरह से भी उनकी मदद करें देखिए ऐसा है कि फिलिस्तीन की हालत किसी से छुपी नहीं है कि इस वक्त फिलिस्तीन किस मुश्किल में और किस मुसीबत में गिरा है और इस तरीके से फिलिस्तीन की जगे को कबजा करके और आए दिन बंबारी चल रही है तो एक मुसल्मान होने की नाते ये तो कौम सिर्फ फिलिस्तीन में नहीं है मुसल्मान तो पूरी दुनिया में काबिज है, हर मुल्क में है तो फिलिस्तीन की हाला दे करके मुसल्मान अगर वहां नहीं जा करके कुछ कर सकता तो कम से कम उनके लिए आवाज उठा सकता है, उनके लिए दौाएं कर सकता है, तो अब उसके तरह तरह के तरीके हैं, लोग सड़कों पे निकल करके अपना इहतजाज दर्ज कर रहे हैं, ताकि हमारी आवाज बुलंद हो, और लोगों तक पहुंचे, सोशल मीडिया के लोगों को पता चले कि इसराइल गलत कर रहा है और गलत के साथ पूरी दुनियाह का मुसलमान है तो इस मंगर यह कह देना कि ए नहीं उतर ना चाहीह तो हम समझतें कि यह और बात इस तरह की बात नहीं करने चाहिए थी लेकिन अगर ऐसा देख रही है कि प्रोटेस्ट ना करके कोई दूसरा कोई रास्ता फ्यार किया जिससे फिलिस्तीनियों के लिए कोई भलाई का काम हो सके तो फिर उसमें क्या देखे कुछ चीज़े दिख रही हैं कि लोग लोगो की तलावत करना इसाले सबाब करना दौाएं करना नमाजों में दौाएं करना लोग कर ही रहे हैं लेकिन अब वो घर के अंदर की बात है तो अपने जज़बात को और अपनी चीज़ को अगर हम बाहर नहीं निकालेंगे नहीं पता लोगों को चलेगा तो लोग तो यहीं स जालने से सबसे बड़ा देखिए फाइदे नुकसान के लिए तो ये प्रोटेस्ट होई नहीं रहा सबसे पहली बात कि पूरे हिंदुस्तान ने पूरी दुनिया का मुसल्मान आपने देखा हो गया कि उस दिन तुर्की ने भी एक बहुत जबरदस्त उन्हों ने रह लिए प्रोटेस्ट निकालने का मतलब ये नहीं है प्रोटेस्ट निकालने का मतलब और उसका फाइदा ये हो रहा है कि कम से कम लोगों को ये पता चल रहा है कि इसराइल ने गलत किया है और इसराइल की जो गलतियां है उसकी जमीन पे जो 88% कबज़ा जमाय बैठा है इसराइल और फिलिस्तीन को 12% जमीन बची है और जिस तरीके से वहाँ पे हमास को खतम करने की प्लानिंग चल लिए तो अगर इसराइल गलत है तो लोगों को पता चलना चाहिए दुनिया को ये पता चलना चाहिए कि इसराइल गलत है तो इस प्रोटेस्ट का ये असर हो रहा है कि इसराइल ने जो किया है उसके आगेंस वो हमेशा से पूर प्रधान मंतिरी रहे हो ये इस से पहले जो भी हमारे नेता रहे हो जो भी इस देश के में काबिज जो सरकारे रही हैं उन्होंने इसराइल को गलत बता करके फिलिस्तीन के हक पे बात की है और आज उस सियासत को ल बिहारी बाचपई को हम गलत कह सकते हैं, उन्होंने कहा था कि फिलिस्तीन सही है, वो भी हमारे देश के प्रधान मंतरी थे और वो सर्व पर ये नेता थे, और हर जगा मानने थे, हिंदो, मुस्लिम, सीख की साही, सारी कुम्यूनिटिक लोग उनको अच्छा नेता मानते थे, सेकुलर लीडर थे, बाचपई की सरकार के वो ऐसे नेता थे, जो हर कम्यूनिटी के लोग उनको स्विकारते थे, मानते थे, उनका ये बयान है कि फिलिस्तीन हक पे है, इसराइल ने कबजा किया है, और इसराइल को ये जगा छोलनी पड़ेगी, आज के नेता अगर अपने को सियासत नहीं करना चाहिए, जो सही है वो तो कम से कम सही कहना चाहिए.